यदि जी आप वीडियो देख रहे हैं, इसका मतलब कि आप अपनी ज़िंदगी में बहुत नई चीज़ें सीखना चाहते हैं, पर आपको अभी तक आपकी learning strategy के बारे में नहीं पता। क्योंकि क्या होता है, यदि आपके पास यदि वो learning strategy होती जो अभी तक आप एग्ज़ाम नहीं पास कर पा रहे, आपने वो एग्ज़ाम पास कर दिया होगा, कोई एग्ज़ाम हो सकता है। तो यदि इस वीडियो को आप एंड तक देखेंगे, आपको वो सारे आपकी learning strategy मिल जाएगी। तो उसमें हम जो थर्ड वाली स्ट्रैटेजी है वो सबसे ज़्यादा पावरफुल है। अनदर थिंग, हम आपके लिए टैरो कार्ड निकालेंगे, देखते हैं कि यूनिवर्सल आपको क्या मैसेज देता है। रेडी? तो एक पर्सन मेरे से मिलने के आए, वो अमेरिका से आए थे। तो वो कहते मैं नर्सिंग कर रही हूँ, मैं छः साल से नर्सिंग कर रही हूँ, मैं हमेशा अपने एग्ज़ाम में फ़ेल हो जाती हूँ। अब मुझे समझ में नहीं आता कि मैं इस एग्ज़ाम को कैसे क्लियर करूँ। अब मैं गिव अप कर दिया है, अब मैं टूट चुकी हूँ, अब मैं फ्रस्ट्रेशन आ चुकी है, मेरे से हेजिटेशन आ चुकी है, मैं टूट चुकी हूँ, मेरे से नहीं होता। अब तो मेरे सारे रिश्तेदार भी पूछ के थक गए हैं कि अब इस लड़की से नहीं होगा, दीदी आप मेरी हेल्प करो। तो आप यकीन नहीं करेंगे, उसने जो मैंने स्ट्रैटेजी बताई उसने उसको हंड्रेड परसेंट फॉलो किया और उसने वो एग्ज़ाम पास कर दिया। एक बहुत सक्सेसफुल एक अमेरिका में एक नर्स बन चुकी है। तो यदि आप भी उस स्ट्रैटेजी को जानना चाहते हैं तो आपको भी बहुत हेल्प करेगी। डजेंट मैटर आप एक अच्छे कोच बनना चाहते हैं, आप अच्छे टीचर बनना चाहते हैं, कोई भी आप स्टडी करेंगे, इसमें ये स्ट्रैटेजी आपके लिए बहुत हेल्प करेगी। तो नंबर वन, सबसे पहले मैं आपके बहुत खूबसूरत एग्जाम्पल बताती हूँ। जो डेविड बेकम है, एक बहुत दुनिया के पॉपुलर प्लेयर हैं, उसने सबसे ज़्यादा गोल बनाए हैं। आपको पता है कि वो कौन सी स्ट्रैटेजी यूज़ करते थे जब वो गोल बनाते थे? तो आप सरप्राइज हो जाएंगे। जब वो आप बॉल को किक करते थे वो अपने माइंड में इमेजिन कर लेते थे कि वो जो बॉल है वो नेट से कितनी दूरी पे है, उसको कैलकुलेट कर लेते कि मुझे कितनी ज़ोर से बॉल को हिट करना है कि बॉल इतनी स्पीड में जाएगी, उसको कोई डिस्ट्रैक्ट नहीं करेगा, वो नेट में चली जाएगी। वो अपने ब्रेन में जी कैलकुलेट करते थे। इससे हमें क्या पता चलता है जी कौन सी स्ट्रैटेजी यूज़ करे थे, जी अपने माइंड में इमेजिन करते थे, कैलकुलेट करते थे, फीलिंग क्रिएट करते थे कि इतनी ज़ोर से बॉल मारूंगा वो इस तरह की साउंड बनाएगी तो वो इतनी स्पीड में जाएगी और नेट में चली जाएगी। तो तीन चीज़ें आपको पता चल जाएगी। यदि हम सीखते हैं अपने माइंड में विजुलाइज करना सीखे, जो भी आप पढ़ रहे हैं अपने माइंड में उसको विजुलाइज करना सीखे। यदि वो जी स्ट्रैटेजी यूज़ करके दुनिया का सबसे अच्छा प्लेयर बन सकता है, हम भी वही स्ट्रैटेजी यूज़ करके अपनी लाइफ में बहुत अच्छी चीज़ें अचीव कर सकते हैं। मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, वो तीन चीज़ें करते थे बॉल को हिट करने के लिए। वो कैलकुलेट करते थे कि इतनी स्पीड से बॉल जाएगी और कितने डिस्टेंस पे डिस्टेंस पे उसकी बॉल है, तो वो उसी वक्त किक मारते तो बॉल सीधा नेट में जाता था।
तो that be very good. And second एक पर्सन थी Tina, she is a very popular, बहुत पॉपुलर प्रोफेसर है। तो वो जब भी उसको जो भी उसको पढ़ने को दिया जाता था बहुत अच्छे से पढ़ते थे, बहुत कोई भी सब्जेक्ट उसको दिया जाए उसको क्यूरियोसिटी से पढ़ा जाता था, बहुत प्यार से उसको पढ़ा जाता था, वो जल्दी बहुत याद कर लेते थे। इतना फास्ट सभी पूछ रहे थे कि आप कोई भी सब्जेक्ट हो आप उसको इतने प्यार से कैसे याद कर लेते हैं। आप सरप्राइज होंगे उसकी learning strategy क्या थी। उसकी learning strategy बहुत खूबसूरत थी, आप हैरान रह जाएंगे। वो कहती कि जब मैं पढ़ती हूँ मेरे पास कॉफ़ी होनी चाहिए, जब मैं कॉफ़ी को स्मेल करती हूँ ना मेरे अंदर एक क्यूरियोसिटी की फीलिंग आती है, सीखने की फीलिंग आ जाती है, एक्साइटमेंट की फीलिंग आ जाती है, मैं उस फीलिंग को डबल कर लेती हूँ। और जब भी मैं कोई बुक को पढ़ती हूँ, कॉफ़ी की स्मेल मेरे साथ होती है, तो मैं उसको इंजॉय करती हूँ, क्यूरियोसिटी के साथ, फन के साथ, एंजॉय के साथ मैं उसको लर्न करती हूँ। इसी से वजह से मुझे वो सब्जेक्ट बहुत जल्दी से याद हो जाता। It doesn't matter कोई भी सब्जेक्ट हो, पर मुझे कॉफ़ी की स्मेल आनी चाहिए। वाह! अब आपने क्या करना, आपने डिसाइड करना आपको कौन सी अच्छी स्मेल है जो आपको रिलैक्स करती है, आपको हैप्पीनेस स्टेट में लेके जाती है। तो उन्होंने जी स्ट्रैटेजी को यूज़ करके वो कोई भी सब्जेक्ट को बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। और नंबर थ्री, आप आपसे जी पावरफुल क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जो मैं स्टडी कर रहा हूँ आफ्टर सिक्स मंथ मेरी लाइफ कैसी होगी, मैं अपनी लाइफ में क्या चेंज होगा, मेरी रिलेशनशिप कैसी होगी, मेरी फाइनेंशियल कंडीशन कैसी होगी, मेरी हेल्थ कैसी होगी, मेरी स्टेट कैसी होगी, मेरी लाइफ कैसी होगी। जी आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, आप अपने आप से पूछिए कि आफ्टर सिक्स मंथ मैं अपने आप को कैसे देखता हूँ यदि मैं जी स्टडी को कंप्लीट करता हूँ। आफ्टर वन ईयर मैं अपने आप को कैसे देखता हूँ जब मैं एक चीज़ को अचीवमेंट करता हूँ। सिक्स मंथ के बाद देखिए, वन ईयर के बाद देखिए, तो आपके माइंड में एक पिक्चर बनने लगेगी, हाउ you, वन, मैं अपने आप को कैसे देखना चाहता हूँ when I achieve this. तो जे जब आपके माइंड में जे पिक्चर बन जाएगी, जे आपको मोटिवेट करेगी, आपको क्लैरिटी आएगी कि आप क्यों स्टडी करें, why you do this, तो आपका माइंड रिलैक्स से उस चीज़ को अंडरस्टैंड करेगा, आप बहुत इंजॉय करने वाले हैं। और यदि आप चाहते हैं कि मुझे अभी भी पता नहीं चला कि मेरी learning strategy क्या है, आप हमारे साथ सेशन बुक कर सकते हैं, उसमें मैं आपकी हेल्प कर सकती हूँ। तो हम आपकी सबकॉन्शियस माइंड में वो इंस्टॉल कर सकते हैं जो आपकी learning strategy अभी तक आपको नहीं पता है। चलो आपके लिए हम कार्ड निकालते हैं। वाह, मून का कार्ड निकला है। ये बहुत प्यारा कार्ड मैसेज देता है, पॉजिटिव मैसेज भी है, नेगेटिव मैसेज है। तो ये बताता है कि जो भी अपनी ज़िंदगी में आप कुछ करना चाहते हैं, अभी आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। आप सोचते हैं कि शायद दूसरे लोग मेरी हेल्प करेंगे, कोई आपकी हेल्प करने वाला नहीं आएगा, आपको खुद मेहनत करनी पड़ेगी, आपको खुद उसके ऊपर काम करना पड़ेगा, तभी वो आप ज़िंदगी में वो सारी चीज़ें अचीव कर सकते हैं जो आप करना चाहते हैं। तो एक पावरफुल अफर्मेशन आप यूज़ कर सकते हैं, All I need is within me now. All I need is within me now.
एवरी डे जो मैं पढ़ रहा हूँ मेरी मेमोरी शार्प हो रही है, मैं बहुत प्यार से पढ़ता हूँ और इंजॉय करता हूँ। आप जी अफर्मेशन यूज़ कर सकते हैं। और यदि आप इस स्ट्रैटेजी को अपनी सबकॉन्शियस माइंड में इंस्टॉल करना चाहते हैं तो हमसे बात कर सकते हैं, हम आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प करेंगे, क्योंकि हम चाहते हैं कि आप बहुत आगे जाएं, पढ़ें, अपने एग्ज़ाम पास करें। क्योंकि जब तक आज का टाइम है सेल्फ स्टडी का, यदि आप स्ट्रैटेजी नहीं ढूंढ पाएंगे कि मेरी learning strategy क्या है, तो बहुत टाइम आपको लग जाएगा उस चीज़ को पास करने में। Thank you very much. यदि आपको हमारा वीडियो बहुत अच्छा लगा, हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। और यदि आप जो अफर्मेशन आप चाहते हैं वो आपकी एनर्जी में, आपकी लाइफ में वो काम करे, तभी काम करेंगे यदि आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करेंगे। तो thank you so much हमारा वीडियो देखने के लिए, और हम आपसे बहुत प्यार करते हैं। हम यही उम्मीद करते हैं कि आपने भी हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दिया है, आपने कमेंट करके बता दिया है कि आपकी learning strategy कौन सी है। Thank you very much.